नमस्कार, आप देख रहे हैं जन की बात। आज मेरे साथ हैं मेरी सहयोगी काजोल। आज का मुद्दा जो है Corona, Corona के बढ़ते हुए मामले। आज जो Corona के मामले हैं चार लाख से ऊपर। जैसे एक्सपर्ट्स ने कहा था कि धीरे धीरे ये बढ़ता जाएगा आंकड़ा, उसी तरह से बढ़ रहा है। तो काजोल, आज हम ये बात करें कि किस तरह से लॉकडाउन को लेके बात हो रही है, किस तरह से लॉकडाउन बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, या दो दो तीन तीन दिन का हम लॉकडाउन को देखते आ रहे हैं, तो इस तरह से लोग अपनी प्रिपरेशंस कैसे करें। कुछ लोग फंस गए हैं, कुछ लोग सोच रहे हैं कि दस दिन का लॉकडाउन होता है तो एटलीस्ट मैं अपनी प्रिपरेशन कर पाऊँ कि मैं इधर रहूँ या उधर रहूँ। अब ना आदमी इधर का है ना उधर का है, ना उसके अपने सामान की व्यवस्था कर पा रहा है, ना राशन की व्यवस्था। राशन की दुकानें खुली हैं, सब कुछ है, मगर व्यवस्था एक होती है ना कि फंड की व्यवस्था भी बहुत ज़रूरी है उसके बीच में। जी
देखिए, जिस तरह से हरीश जी लगातार Corona के मामले बढ़ रहे हैं, अभी तक बीच में हमने देखा था कि तीन लाख कुछ हज़ार मामले सामने आ रहे थे, लेकिन दूसरी बार ऐसा हुआ है कि देश में चार लाख से ज़्यादा मामले सामने आए हैं।
जी
और कहीं ना कहीं एक्सपर्ट जो है वो ये कह रहे हैं कि तीसरी वेव भी जल्द आ सकती है। दूसरी वेव के लिए हम पूरी तरह से प्रिपेयर नहीं हुए थे और इतने जो दृश्य हैं इस वक्त देश के बेहद ही खतरनाक है, बेहद ही डरावने हैं। अगर तीसरी वेव अभी आ जाती है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि स्थिति कितनी भयावह हो सकती है। ऐसे में कुछ खबरें ऐसी आ रही हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं उनसे तो संपर्क में हैं ही, इसके अलावा कल वो देश को संबोधित कर सकते हैं। ऐसे में सोशल मीडिया पर लोग अनुमान ये लगा रहे हैं कि कहीं पिछली बार की तरह इस बार भी संपूर्ण लॉकडाउन तो नहीं होगा। संपूर्ण लॉकडाउन पिछली बार की अगर बात करें तो सब कुछ बंद हो गया था इस बार, लेकिन अगर हम छोटे-छोटे मिनी लॉकडाउन्स या नाइट कर्फ्यू या फिर वीकेंड लॉकडाउन की बात करें तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, लोगों को बहुत सहूलियत दी गई है।
जी जी
क्या अगर संपूर्ण लॉकडाउन होता है तो पिछली बार की तरह होगा या जो रियायतें दी गई हैं वो रियायतें रहेंगी?
बिल्कुल रियायतें वही रहेंगी जो ज़रूरी हैं। पेट्रोल, आपका पेट्रोल है, आपका खान पान की दुकानें हैं, ये सब चीज़ें आपकी वैसे ही रहने वाली हैं, हर चीज़ वैसे ही रहेगी। इमरजेंसी सारी खुली रहेंगी, इसमें पैनिक होने की बहुत ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ अपना ध्यान रखना है इसमें। और दूसरी बात, वीक डाउन वीक डेज लॉकडाउन हुआ या वीकेंड लॉकडाउन हुआ, इससे मामले घटे नहीं हैं। एक दो दिन ज़रूर असर दिखाई दिया था कि कुछ बीस पच्चीस हज़ार के आंकड़े कुछ डाउन आए थे, बट हाँ, कुछ खबरी ये है कि रिकवरी रेट भी बहुत अच्छा मिल रहा है। हॉस्पिटल्स अपना काम कर रहे हैं, आप उनका काम में उनका सहयोग दें, ज़्यादा लोग भीड़ ना करें, एक मरीज़ के साथ एक ही लोग जाए, एक ही जन जाए वहाँ पर, और उनको पैनिक ना करें। सिचुएशंस आप लोगों के हिसाब से भी थोड़ा सा पैनिक हो जाती है, वहाँ पर वो पैनिक ना बनाएं और व्यवस्थाएं धीरे धीरे करके ठीक पटरी पर आ रही हैं, होंगी सब। ऑक्सीजन की प्रॉब्लम थी वो होगी, ऑलमोस्ट काफ़ी हद तक सॉल्व हुई हैं, अब उतनी बात नहीं आ रही। नोएडा में जैसे हम लोग हैं यहाँ पर, पहले ऑक्सीजन की व्यवस्था को लेके काफ़ी बात हुई। आज मैं जो हम हमारी टीम ने जो हमारे को बताया है कि मैक्सिमम प्लांट्स में अब ऑक्सीजन है, हॉस्पिटल्स को ऑक्सीजन मिल रही है।
जो थोड़ी बहुत दिक्कत होंगी उनकी कैपेसिटी के अनुसार उतनी नहीं मिल रही होंगी तो वो भी कल या परसों तक सॉल्व हो जाएंगी, जो काफ़ी हद तक कंट्रोल में है। तो इसी तरह से अब Corona का भी हमें ऐसे ही कंट्रोल करना है, वो भी सूझबूझ से कंट्रोल करना है, क्योंकि ये सभी के लिए फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है, है ना। इसके लिए कभी कोई तैयार नहीं था कि हम लोग किस तरह से इस सिचुएशन से लड़ेंगे। हमारे पड़ोसी देश चाइना हमारे को कहीं कटाक्ष भी कस रहा है इस पर, वो कह रहा है कि मतलब हम लोग सिचुएशन से नहीं लड़ पा रहे हैं, पर हमें करके दिखाना है। जवाब बोलने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, हम करके दिखाएंगे और हमें सबको मिल के करना है।
बिल्कुल, और आज की सबसे बेहतर और अच्छी खबर यही है कि दिल्ली में अगर एम्स और दूसरे अस्पतालों की मैं बात करूं तो कुछ अस्पतालों में जो ऑक्सीजन प्लांट हैं उन पे काम शुरू हो चुका है और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि आज रात तक जो ऑक्सीजन है वो भारी मात्रा में लोगों तक यानी कि अस्पतालों तक जो कोविड के मरीज़ हैं उन तक पहुंच जाएगी।
जी।
ये आज की सबसे अच्छी खबर है। खुद अरविंद केजरीवाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चिट्ठी लिखकर उनका धन्यवाद किया है।
जी जी।
इसके इतर अगर बात की जाए तो जैसे ही थर्ड वेव की बात हो रही है, लोगों में पैनिक होना शुरू हो गया है। देखिए, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, हम दूसरी लहर में अभी भी जद्दोजहद कर रहे हैं। ज़रूरी है अपने आप पे भी ब्रेक लगाने की। अगर हमें ट्रेन पर ब्रेक लगानी है तो उससे पहले हमें अपने आप पर ब्रेक लगानी है। हो सकता है कि कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बहुत बड़ा ऐलान कर दें, लेकिन उम्मीदें यही हैं कि पिछली बार जो गलतियां अगर मैं कहूं या फिर सरकार उतनी तरह से प्रिपेयर नहीं थी, सरकार को नहीं पता था क्योंकि पहली बार ऐसी चीज़ें आई थी। सौ साल में बताते हैं कि बीमारी ऐसी आती है, महामारी, तो उस, उस तरह से प्रिपरेशन नहीं थी सरकार की। लेकिन इस बार सरकार को सब पता है, आपकी परेशानियां क्या है, आर्थिक स्थिति क्या है, वो सब पता है। इसलिए इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर ही अगर संपूर्ण लॉकडाउन लगता है तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखा जाएगा, इसलिए डरने वाली बात नहीं है।
जी बिल्कुल, डरने वाली बिल्कुल बात नहीं है। ऑक्सीजन को लेके जहाँ एक बात मैं थोड़ा सा संज्ञान में लाऊंगा, सरकार को भी इस बात को बोलूँगा कि आप लोगों ने जब कोई भी इंडस्ट्री बनती है या कोई अस्पताल बनता है तो उस टाइम पे मैं मतलब बीच में इस बात को ला रहा हूँ क्योंकि मेरे दिमाग में अभी भी ये बात आई। कोई भी इंडस्ट्री बनती है तो आप उससे पॉल्यूशन सर्टिफिकेट्स मांगते हो, फैक्ट्री एक्ट सर्टिफिकेट्स मांगते हो, उसके दस तरह के सर्टिफिकेट्स मांगते हो। अभी तक किसी हॉस्पिटल से आपने मैंडेटरी नहीं किया कि उसका ऑक्सीजन प्लांट होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी हॉस्पिटल में ऑक्सीजन प्लांट नहीं है। आज मैक्सिमम जो बड़े-बड़े अस्पताल हैं उनमें हो सकता है, पर जो भी आपने सौ बेड के हॉस्पिटल दिए हैं या कोई भी दिए हैं, आज जो परेशान है, जितने हॉस्पिटल जो परेशान हैं आज की डेट में, उनके पास यही एक कमी है कि उनके पास अपने ऑक्सीजन प्लांट नहीं है। आज अगर उनके ऑक्सीजन प्लांट मैंडेटरी होते, उनकी कंडीशन में होते कहीं ना कहीं, तो ये आज ये दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता। पर एनीवेज वक्त सिखाता है, आगे इस चीज़ को शायद गाइडलाइन में डाला जाएगा और डालना भी चाहिए कि हॉस्पिटल बनेगा तब, चालू तब होगा जब उसके यहाँ ये सारी सुविधाएं, अगर जिस तरह से फायर फाइटिंग के लिए आप लोग सर्टिफिकेट करते हो, उसको बोलते हो, इसी तरह से आपको ऑक्सीजन के लिए भी आपको एक पॉल्यूशन के अंडर में या किसी भी डिपार्टमेंट के अंडर में डाल के अब इसको भी सुनिश्चित करें कि ये आपका मैंडेटरी वो है। आपके जिस तरह से एग्जिट, फायर एग्जिट बोला जाता है, तो इसी तरह से आपका ऑक्सीजन प्लांट भी मैंडेटरी होना चाहिए।
बिल्कुल, और इसके अलावा सबसे बड़ी बात ध्यान देने वाली ये है कि किसी भी अफवाह पर ध्यान नहीं देना है। News World India आ, कुछ भी ऐसी अफवाह सोशल मीडिया पर आती है या व्हाट्सएप के ज़रिए लोग एक दूसरे को भेजते हैं या Facebook पर भेजते हैं, ऐसा ना करें। News World India हर बार आपको बता रहा है कि ये अफवाह है, क्या सही है क्या गलत है।
जी जी बिल्कुल, कोई अफवाह
इसीलिए अगर कुछ भी ऐसी चीज़ें आती हैं तो उस पर ध्यान ना दें, सटीक सही तरीके से पहले उसकी जांच करें, देखें, अलग-अलग जाकर, अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर जाकर जो भी निष्कर्ष है उसको समझना बेहद ज़रूरी है।
बिल्कुल ज़रूरी है। और अगर कल लॉकडाउन बढ़ता है या जो भी है, जो भी नियर बाय अपना जा सक जा सकता है, मान लो यहाँ से कुछ लोग हैं जो उत्तराखंड चले जा, जा रहे हैं, मैं उत्तराखंड का निवासी हूँ तो मैं सभी उत्तराखंड वासियों से एक ही बात बोलना चाहूँगा, जो भी उत्तराखंड के लोग हैं वहाँ जा रहे हैं ना, तो वहाँ जाके आपको सबसे पहला ये ध्यान रखना है कि आप अपने घर में जाके अपने आप को क्वारंटाइन करना है। वहाँ पर जाके व्यवस्थाएं उतनी अच्छी नहीं है कि जो व्यवस्थाएं यहाँ पर हैं। यहाँ पर आप जो व्यवस्थाएं देख रहे हैं, यहाँ हॉस्पिटल है, सब कुछ है, वहाँ नहीं है। तो आप प्लीज़ वहाँ जाके उन व्यवस्थाओं को ना बिगाड़ें जो वहाँ पर हैं। आप अपने घर जाएँ, अपने घर जाएँ, अपने घर जाके अपने आप को चौदह पंद्रह दिन क्वारंटाइन करें, आसपास के लोगों से ना मिलें। ये संक्रमण की चेन अगर आपने तोड़नी है तो वहाँ जाके आप बढ़ाएं ना इस चेन को, इस चीज़ को घटाएं। पिछली बार के कुछ इस तरह के लोगों के वो आए थे वहाँ पर से कि लोग यहाँ से चले गए, वहाँ जाके गाँव में मिले, वहाँ पर भी संक्रमण फैला। तो सभी से मेरी गुजारिश कि प्लीज़ वहाँ जाके आप इस तरह का कोई वो ना करें। जा रहे हो अपने घर जाना चाहिए, उत्तराखंड में वापस जाएं, अपना काम करें। मैं तो बोलता हूँ वहीं बस जाएं वापस जाके और वहीं कुछ अपना रोज़गार ढूंढें और रोज़गार मिलेगा। सरकार की बहुत योजनाएं ऐसी हैं जहाँ रोज़गार है और कई लोग ऐसे हैं ना जो दस पंद्रह हज़ार रुपये की नौकरी यहाँ पर कर रहे हैं। मैं उन सबसे मतलब अपने इस प्रोग्राम में बोलना चाहूँगा कि भाइयों दस पंद्रह हज़ार रुपये आप कहीं भी कमा लोगे, अपने गांव में रहोगे ना, अपने अपनी खेती बाड़ी करोगे तो, तो भी दस पंद्रह हज़ार रुपये आ जाएंगे। शायद हर महीने ना आ पाएँ, पर साल में जब अपना टर्नओवर देखोगे ना तो पंद्रह के हैसियत से आपको बहुत ही आराम से मिल जाएंगे। तो आप थोड़ा सा अपने संतुष्टि रखें, इस तरह के करें, और जो भी अपनी जमा पूंजी है वो जमा पूंजी को आप व्यर्थ ना करें वहाँ पर जाके। आप लोग समझ रहे हैं मेरी बात को, मैं जिस तरह इशारा कर रहा हूँ, व्यर्थ ना करें किसी चीज़ पे। और आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने पड़ोसी का ध्यान रखें, अपने पड़ोसी का उतना ही ध्यान रखें जितना अपने परिवार का रखते हैं, क्योंकि आप लोग यहाँ से बाहर से जा रहे हो, वो लोग तो बेचारे वहाँ पर हैं और वो लोग बड़े अपने सरल रूप से जीवन जी रहे हैं। तो आप लोग उनके जीवन को सरल बनाए रखें और आगे भी सभी से हाथ जोड़ के विनती, अपने जीवन को सरल ही रखें अभी, तो शायद हम लोग लड़ पाएंगे इससे।
बिल्कुल, और हम उम्मीद करते हैं कि अगर कल लॉकडाउन होता है संपूर्ण तरीके से तो उस तरह के दृश्य हमें देखने के लिए ना मिले जो हमें पिछली बार देखने के लिए मिले थे, या जब दिल्ली में इस साल अरविंद केजरीवाल ने लॉकडाउन लगाया था उसके बाद हमें आनंद विहार से देखने के लिए मिले थे।
सरकार पूरी तरह से कोशिश कर रही है, आप लोगों को सहयोग करना बेहद ज़रूरी है क्योंकि हर चीज़ सरकार पर डाल देना भी सही नहीं है। 135 करोड़ से ज़्यादा की आबादी है देश की, सरकार संभाल रही है स्थिति को। हर चीज़, चाहे वैक्सीन हो, चाहे दवाइयाँ हो, चाहे इंजेक्शन हो, चाहे ऑक्सीजन पहुंचाना हो, चाहे बेड दिलवाना हो, चाहे अस्पतालों की व्यवस्था दुरुस्त करनी हो, सरकार पुरजोर कोशिश कर रही है, लेकिन सहयोग आपका बेहद ज़रूरी है। आपको समझना होगा और आपकी भी जिम्मेदारी है, आप भी इसी देश में रहते हैं, इसलिए जिम्मेदारी आपकी है कि पहले आप खुद की मदद करें, फिर दूसरों की मदद करें और फिर देश की भी मदद करें। सिर्फ और सिर्फ सरकार पर डाल देना कहीं से भी ठीक नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल भी ठीक नहीं है। सरकार हमारी है, हमसे सरकार है। सरकार से हम बाद में बनते हैं, पहले हमसे सरकार बनती है। तो सरकार हमारी है, इसको इस टाइम पे इस तरह से परिवार की तरह लेके चलें, अपने सुझाव सरकार तक पहुंचाने की कोशिश करें। हर तरह से जो आपके एक्सपीरियंसेस हैं, जो भी जहां पर भी आपके साथ घटित, जो भी घटना घटित हो रही है, अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है, दोनों अपने अपने सुझाव दें सरकार को। आपके सुझावों से ही कुछ अच्छा और होगा। तो इस तरह से आप कोशिश करते रहें और हम लोग आपके हर हर कष्ट को, हर आपके सुख के दुख के, हर वाद विवाद को हम चर्चा करते रहेंगे। आज फ़िलहाल जन की बात में इतना ही और आपके सुझावों के साथ हम अगले नए टॉपिक पे कल फिर मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।